अगर आप भी काले घने लंबे बालों की ख्वाहिश रखती हैं तो यह वीडियो आपके लिए ही है। तो हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आपके लुक को अट्रैक्टिव करने में आपके बाल बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो आइए जानते हैं घर पर बालों को कैसे मुलायम और रेशमी बनाएं तथा रूखे और बेजान बालों से हमेशा के लिए कैसे छुटकारा पाएं। कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके बाल किस प्रकार के हैं, होममेड हेयर पैक आपके बालों की समस्या को दूर कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कुछ महत्वपूर्ण उपाय। और यदि हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पहला उपाय यह है कि कड़ी पत्ते और कलौंजी से बना ऑयल। ये तेल बनाने के लिए ढेर सारी आप करी के पत्ते ले लें और एक छोटे से कटोरे में आधा कटोरा कलौंजी लें। फिर दोनों को एक साथ मिक्स करके इसका अच्छे से पेस्ट बना लें। इसके बाद एक पैन गर्म करें। अब इस पेस्ट को उस पैन में डाल दें और फिर इसमें आधा लीटर नारियल का तेल डाल करके 10 से 12 उबाल आने तक पकाएं और फिर एक कंटेनर में स्टोर कर लें। अब इस तेल से आप अपने बालों में हफ्ते में दो बार मसाज करें। कढ़ी पत्ते से बना यह तेल आपके बालों के लिए वरदान सिद्ध होगा। यह आपके बालों को काला, घना और लंबा बनाएगा। दूसरा उपाय है कि संतरे का रस। संतरे का रस बालों के लिए बेहद ही फायदेमंद होता है क्योंकि इसमें विटामिन सी पाया जाता है। इसकी अच्छी बात यह है कि यह आपके बालों को एकदम शाइनी रखता है, साथ ही बालों को पोषण देता है क्योंकि इसमें फोलिक एसिड, विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो सबसे पहले आप संतरे का रस निचोड़ लें तथा एक बड़ा चम्मच शहद और एक चम्मच जैतून का तेल मिलाएं। अब इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। फिर हल्के हाथों से अपने बालों की जड़ों की मसाज करें और एक घंटे तक ऐसे ही लगाकर रहने दें। फिर बाद में अपने बाल को सादे पानी से धो लें। यह नुस्खा आपके बालों के लिए बेहद ही फायदेमंद होगा। आलू में आवश्यक तत्व होते हैं जो बालों के झड़ने, रूखापन, रूसी जैसी समस्या से भी छुटकारा दिलाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप एक मध्यम आकार का आलू ले लें और इसे अच्छे से धो लें। फिर इसे कद्दूकस कर लें। आलू घिसने के बाद आप किसी पतले या मुलायम कपड़े या फिर छन्नी से इसका रस छान लें। अब इसे एक कटोरी में स्टोर कर लें। फिर रुई की मदद से अपने बालों की जड़ों में अच्छी तरह से लगाएं और लगभग 20 मिनट तक ऐसे ही लगाकर रहने दें। फिर बाद में अपने बालों को ठंडे पानी से धो लें और थोड़ी बाद आप किसी हर्बल शैम्पू से अपने बाल को धो लें। आप इसका प्रयोग हफ्ते में दो बार जरूर करें। चौथा उपाय यह है कि नारियल का दूध। एक मध्यम आकार का नारियल ले लें और उसे एक बर्तन में कस लें। फिर आप इसे एक पैन में रख करके धीमी आंच पर गर्म करें और जब इसका तेल निकल जाए तो उसे निथार लें और ठंडा होने दें और फिर उसमें एक चम्मच काली मिर्च डालें और थोड़े से मेथी के बीज। फिर इसे अपने बालों की जड़ों में अच्छी तरह से लगाएं और 20 मिनट के बाद आप शैम्पू से धो लें। इसमें निहित प्रोटीन और एसेंशियल फैट बालों को स्वस्थ रखता है और बालों का झड़ना भी रोकता है। पांचवा उपाय यह है कि एलोवेरा जेल। एलोवेरा में बहुत सारे एंजाइम पाए जाते हैं जो बालों को पोषण देते हैं और हमारे बालों को मॉइस्चराइजर भी रखते हैं। एलोवेरा जेल और शहद आपके बालों की लंबाई बढ़ाने में आपकी काफ़ी मदद करेगी। तो इसके लिए सबसे पहले आप एलोवेरा का जेल लें और उसमें एक चम्मच शहद मिलाएं। अब इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करें और अपने बालों की जड़ों तथा पूरे बालों में अच्छी तरह से लगा लें और थोड़ी देर तक ऐसे ही लगाकर रहने दें। फिर अपने बालों को शैम्पू से धो लें। लंबे बाल पाने के लिए एलोवेरा का जेल और शहद का प्रयोग आप हफ्ते में एक बार ज़रूर करें। यह आपके बालों को बेहद ही काला, घना और सुंदर बनाएगा। तो अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।